जून में 90 मिलीमीटर बारिश का कोटा पूरा होने की संभावना कम। एक जून से मानसून सीजन शुरू हो जाता है। सामान्यतः अंचल में मानसून की आमद 20 से 25 जून के बीच होती है, लेकिन इससे पहले बारिश के एक दो दौर आ जाते हैं। इस बार बारिश का इंतजार काफी लंबा रहा। सत्रह दिन पूरे तरह सूखे गुजरने के बाद रविवार शाम को तेज हवा के साथ बौछार पड़ी। मौसम विभाग ने पहले की संभावना जताई थी कि गुजरात के तटों से टकराकर कमजोर पड़ा बिपरजॉय कम दबाव के क्षेत्र में तब्दील होकर राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश तक असर दिखाएगा। मध्य प्रदेश में इसका प्रभाव ग्वालियर चंबल संभाग और उन इलाकों पर अधिक होने की संभावना है जो उत्तर पूर्वी राजस्थान से सटे हुए हैं। guna जिला भी उनमें शामिल है। मौसम विभाग सहित अन्य निजी एजेंसियों ने हमारे अंचल सहित पूरे ग्वालियर चंबल विभाग संभाग में अगले तीन से चार दिन तक अच्छी बारिश की संभावना जताई है। वैसे जून माह के दौरान guna में 90 मिलीमीटर या 9 सेंटीमीटर बारिश होती है। आमतौर पर इस माह में कई बार बारिश के ऐसे दौर आते हैं जिससे एक दिन के भीतर ही एक कोटा पूरा हो सकता है। इस बार मानसून की रफ्तार सुस्त होने से सारी उम्मीद बिपरजॉय के कारण बन रही स्थितियों पर ही टिकी है। अभी बोवनी ना करे किसान। कृषि विभाग ने किसानों को सलाह दी है कि खरीफ सीजन की बोवनी को लेकर जल्दबाजी से बचें। अभी मानसून की स्थिति को लेकर मौसम विभाग के पूर्वानुमान का इंतजार करें, उसके बाद ही बोवनी करें। दरअसल बीते तीन चार साल के दौरान जुलाई के शुरुआती दो तीन हफ्ते मानसून का प्रदर्शन कमजोर रहता है। वहीं आखिरी हफ्ते में कई बार अचानक तेज बारिश का दौर आ जाता है।